और
मैं hathua raj mahal में हूँ और आप देख सकते हैं एक विशाल ऐतिहासिक घड़ा बिल्कुल दुर्लभ है।
ये हमारी दोनों पोतियों का फोटो है।
जी देखे थे।
काश्मीर लास्ट ईयर गई थी।
जी।
ये छोटी वाली है, ये बड़ी वाली है।
जी।
काश्मीर घूम ली, अभी दार्जिलिंग घूम के आई। हम भेजते रहते हैं कि जाओ घूमो सर।
जी। जी।
ये मेरी माता जी हैं, ये मेरी चाची जी हैं रानी साहब, ये इनकी पोती है, ये इनकी बहू है, ये इनका पोता है, ये बहू है, ये मेरी बेटी है, ये मेरी पोती है।
जी।
अब छोटी वाली पोती का उस समय जन्म नहीं हुआ था और चचा का फोटो नहीं है और मेरे बेटा
जी जी। जी। पियानो है, एक वाद्य यंत्र है जो रखा गया है यहाँ। राजा और महाराजा लोग बजाया करते थे। <clears throat> हाथी के कान पे पुराने ज़माने में लगाया जाता था झुमका। यह वही झुमका है जो प्राचीन काल में हथुआ राज परिवार में जब हाथियों का झुंड हुआ करता था तो उन हाथियों के कानों पे लगाने के लिए यह झुमका बनाया गया था। कितना संजो करके रखा गया है इसे। आज इस प्रकार की व्यवस्था और इतने प्राचीन वस्तुओं को संजो करके रखना यह हथुआ राज परिवार से ही किसी को भी सीखना चाहिए। देखिए कितना सुंदर घड़ा और ये झुमका है, जिस झुमका हमको लगता है कि चार पाँच फीट की इसकी लंबाई है, बिल्कुल सिक्स फीट है। आइए महाराजा बहादुर कुछ कह रहे हैं, कितना फीट का होगा सर?
ये छः सुपर, छः सुपर फीट
छः से ज़्यादा फीट का है।
जी।
जी, यह
ये तो यहाँ पर पेंट हो रहा है इसलिए आग,
क्या इसे क्या बोलते हैं सर?
ये, ये आग तापने वाला उसके ऊपर लगा लगता है
अच्छा, ये अलाव तापने के लिए जाड़े के दिनों में इसका।
ना, नहीं यहाँ वाला पीछे देखे माथा में चोट कर जे मत है सालों बढ़िया काम की यहाँ रखा जाला
जी जी जी। जब बिजली नहीं हुआ करती थी उस ज़माने में,
यहाँ आग जारा में आग तापने का
बिजली नहीं हुआ करती थी, हीटर और आग अलाव तापने के लिए कोई व्यवस्था नहीं हुआ करता था। अति प्राचीन काल में उस समय यहाँ राजा और महाराजा लोगों के अलाव तापने के लिए जाड़े के दिनों में जब शीतलहर बहुत तेज होती थी उस समय अलाव तापने के लिए यह दुर्लभ स्थल और वस्तु का निर्माण किया गया था, जहां राजा और महाराजा लोग बैठ करके अलाव तापते थे। यह देख सकते हैं आप। यह कब का इसका निर्माण किया गया है हुजूर?
ये सब, ये सब महाराजा कृष्ण प्रताप शाही के टाइम में बना था, अठारह सौ सत्तर उत्तर के पास।
जी। लगभग 1870 में इसका निर्माण किया गया था, जो बिल्कुल दुर्लभ है। आप देख सकते हैं।
ये पियानो है।
पियानो, आइए एक और चीज़ आपको दिखाऊं। पियानो, पियानो है एक वाद्य यंत्र है जो रखा गया है यहाँ। राजा और महाराजा लोग बजाया करते थे। यह गाड़ी कब की है हुजूर?
अरे मेरी पोती का मेरे ग्रैंड डॉटर प्रिंसेस दोनों इस पर चढ़ के घूमती हैं जब आती हैं तो।
जी जी, इलेक्ट्रीफाइड।
या।
जी। यह विद्युत की धारा से, विद्युत की धारा जब इसमें प्रवाहित होती है तो यह गाड़ी चलती है। और इस राज परिवार की दो राजकुमारियां नन्ही सी परी देवी की स्वरूपा हैं। दोन, दोनों परियां यहाँ नहीं हैं, आपको मैं दिखाते बिल्कुल। तो वही दोनों लोग इस पर बैठ करके घूमते हैं। इलेक्ट्रिक से, विद्युत की धारा से। विद्युत की धारा जैसे इसमें प्रवाहित होगी यह गाड़ियां सरपट सड़कों पर दौड़ने लगती हैं। यह वही गाड़ी है। और नहीं, प्रजावत्सल महाराजा बहादुर एक एक वस्तुओं को दिखा रहे हैं।
मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई जब मेरे यहाँ आए थे, मोरारजी देसाई जब मेरे यहाँ आए थे, वो finance minister government of India थे।
देखिए। जी जी।
तो ये मोरारजी भाई हैं, ये श्री बाबू हैं चीफ मिनिस्टर, ये राजमाता मेरी माता जी हैं, मेरे पिताजी हैं, मेरे चचा हैं।
भारत सरकार के तत्कालीन वित्त मंत्री मोरारजी भाई देसाई जब हथुआ महल में आए थे उस समय की यह तस्वीर है। कौन सन रहा होगा?
1954-55
54 और 55 में मोरारजी देसाई भी यहाँ चुके हैं। अब तक कितने गणमान्य लोग इस महल का अवलोकन दर्शन कर चुके हैं?
ये सब है पटना का।
जी
ये मोरारजी भाई हम लोग के यहाँ नाश्ता कर रहे हैं, ये बच्चा हम हैं, ये मेरे पिताजी हैं मोरारजी देसाई हैं, ये महेश बाबू हैं, श्री बाबू हैं, माता जी हैं, चचा हैं।
जी जी
ये जो है president of India Fakhruddin Ali Ahmed हैं, उनके बगल में गफूर साहब हैं, उनके बगल में अम्मा हैं,
जी।
चंद्रशेखर बाबू चीफ मिनिस्टर बिहार। ये आम्रपाली जो खुला था वहाँ दिल्ली में बिहार गवर्नमेंट का, ये उसके उद्घाटन का टाइम का।
मोरारजी भाई देसाई, निजाम चाहे किसी की भी हो, तमाम लोगों से बेहतर संबंध रहा और तमाम लोग, भले वे प्रधानमंत्री हों, मुख्यमंत्री हों, कैबिनेट के किसी भी स्तर के मिनिस्टर हों, तमाम लोगों का आना जाना यहाँ लगा रहता था। आज भी तमाम लोग यहाँ आते जाते रहते हैं। यह अद्भुत सोफा है सर,
आप तीनों दिशा में बैठिएगा लेकिन एक दूसरे को फेस कीजिए।
देखिए इस सोफे की गुणवत्ता महाराज जी बता रहे हैं। क्या है इसकी विशेषता सर?
ये, ये सोफा है, you face away from each other but still you see each other.
महाराज जी का कहना है कि आप सोफा पे भले तीन दिशाओं में बैठिएगा, लेकिन तीनों का चेहरा एक के किस दूसरे के सामने होगा। और एक दूसरे के देखिए एक और अद्भुत
ये
शब्दों के जादू जादूगर भी आज यहाँ आकर के निशब्द हुआ।
ये कब
मैं कैसे प्रशंसा करूँ और किन शब्दों का चयन करूँ इन ऐतिहासिक चीज़ों को दिखाने के लिए, मैं निशब्द हूँ।
कलकत्ता में जब प्रेसिडेंट आए थे
देखिए,
तो ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं,
मिसाइल मैन के नाम से मशहूर
ये हमारे प्रिंसिपल हैं आईपीएस hathua मिस्टर एन एन सिंह।
और
ये उस समय हम लोग के सब स्कूल के प्रेसिडेंट थी मिसेस सिंह, और ये मिस्टर पांडे थे कलकत्ता का इंचार्ज।
मिसाइल मैन के मशहूर देश के पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम साहब से भी हथुआ राज का बेहतर संबंध रहा।
पीछे पीछे
आप दीवारों की तस्वीरों को जब गौर से देखेंगे तो संबंध कितने मधुर हैं, तस्वीरें बता रही हैं कितने बेहतर संबंध रहे होंगे मौल मौलाना एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद साहब से। और
ये हैं the last king of Nepal. He is last king of Nepal, um, His Royal Highness Gyanendra Bir Bikram Shah Deva. He was four, three years senior to me in school, North Point, Darjeeling. And
ये नेपाल के महाराजा बहादुर जो जिनकी तस्वीर यहाँ लगी है, लास्ट महाराजा बहादुर थे, अभी जीवित हैं वे, उनकी तस्वीर भी है शायद।
जिंदा है ये ये इनके बड़े भाई वीरेंद्र, ये भी हमारे स्कूल के प्रोडक्ट थे और ये हमसे पाँच साल बड़े थे इसमें क्या कहता है स्कूल में।
जी। जी।
और ये इनके सबसे छोटे भाई, very fast friend of mine, Dhirendra Bir Bikram Shah Deva, वो मार, मारे गए थे उस मैसेकर में।
जी। नेपाल के राज परिवार के जो युवराज हुआ करते थे, हथुआ राज के वर्तमान महाराजा बहादुर के साथ वे लोग एक साथ पढ़े थे, सबकी तस्वीर है। और एक और दुर्लभ तस्वीर आप देख सकते हैं।
तुम नहीं देखा है।
यह तस्वीर किनकी हम
अरे भाई तुमको कह के भेजता हूँ तो जो है।
देख सकते हैं, कितनी सुंदर तस्वीर और विशाल काय तस्वीर है।
ये ये है महाराजा कृष्ण प्रताप शाही, महाराजा कृष्ण प्रताप शाही बहादुर।
आप सुन सकते हैं महाराजा बहादुर के मुखारविंद से। Sir Amit Babu
His full name was Maharaja Maharaja Krishna Pratap, Maharaja Sir Krishna Pratap Shahi Bahadur K C I E. K C I माने knight commander of the Indian Empire. और उनके बगल में उनके दीवान खड़े हैं, first president of India Babu Rajendra Babu के चचा चौधरी मुंशी लाल।
देख सकते हैं तस्वीरों में देश के प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी के चाचा चौधरी मुंशीलाल जी खड़े हैं और महाराजा बहादुर वहां बैठे हुए हैं। इतनी अद्भुत तस्वीर है। तस्वीरों को जब देखेंगे देख सकते हैं यह दुर्लभ संजोग है, महाराजा बहादुर हम लोगों के साथ एक एक कदम आगे बढ़ते हुए और मेरे साथ हैं राज के वरिष्ठ पदाधिकारी बड़े भाई आदरणीय श्री अतुल कुमार राय जी। एक घंटे से हम लोग विचरण कर रहे हैं hathua raj mahal का। आंखें हैं जो हटती नहीं, देखते देखते एक एक वस्तुओं को। यह बहुत पुरानी तस्वीर है सर, यह तस्वीर किनकी है?
ये ये जितने राजा महाराजा थे दिल्ली में लोग इकट्ठा हुआ था जब किंग जॉर्ज the fifth Hindustan आए थे उसी समय।
जी। देश के तमाम राजा लोग जब एक साथ दिल्ली में एक बार एकत्रित हुए थे, उस समय की तस्वीर है। उसमें हथुआ राज परिवार की सहभागिता भी रही थी। और देख सकते हैं कृष्ण कन्हैया लाल की तस्वीर यहाँ लगी हुई है। बांके बिहारी मनमोहन यहाँ विराजमान है। कहा जाता है कि जहाँ भगवान श्री कृष्ण विराजमान रहते हैं वह स्थल निश्चित रूप से वृंदावन बन जाता है। वृंदावन तो है ही हथुआ का यह पावन पवित्र धरती। यहाँ गोपाल मंदिर है। गोपाल मंदिर को दो दिनों पहले मैं आपको दिखाया था, बिल्कुल अद्भुत और अलौकिक मंदिर। गोपाल मंदिर के बारे में भी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। हथुआ राज परिवार का भी वह मंदिर है। सारी व्यवस्थाएं राज परिवार के द्वारा होती हैं। राज परिवार के आराध्य के रूप में भगवान श्री कृष्ण अति प्रिय हैं।
ये हम लोग का स्कूल है छपरा, इंपीरियल पब्लिक स्कूल, रात का फोटो है उसका।
छपरा स्थित इंपीरियल पब्लिक स्कूल जो राज परिवार का विद्यालय है, वहाँ बच्चों को वहाँ तालीम दी जाती है, शिक्षा दिया जाता है।
ये साउथ की हगिंग मदर है, ये साउथ की हगिंग मदर है माँ आनंदमयी। ये किसी को भी हग करके, हग माने अखबारी में लेके और आशीर्वाद देती हैं, वो आदमी ठीक हो जाता है।
जी जी
वो है मेरे माता जी के साथ।
जी। तस्वीरें, तस्वीरों को टटेल टटोलेंगे तो बहुत कुछ याद आएगा। हुजूर, यह तस्वीर बहुत दुर्लभ तस्वीर है, दो लोगों की, एक शायद कृष्ण, हाँ
Doctor Shri Krishna Singh, chief minister of Bihar and my father. ये पटना का है।
देख सकते हैं।
इतना आप थोड़े छापिएगा। ये I think the last photograph, ये आखिरी फोटोग्राफ है दोनों आदमी का एक साथ।
जी जी
दाहिने मेरी माता जी राजमाता हथुआ हैं, बाएं मेरे चचा राजा बहादुर डॉक्टर बीपी शाही।
जी जी जी।
इनका पर साल देहांत हुआ, उनका 2016 में देहांत हुआ।
देख सकते हैं यह पलंग, यह पलंग कब का है सर?
ये सब बहुत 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 पहले का है, बहुत पहले का।
लगभग सौ वर्ष, सौ से ज़्यादा
हाँ, सौ से ज़्यादा।
वर्षों पुराने यह पलंग आप देख सकते हैं। एक और तस्वीर के तरफ महाराजा बहादुर बढ़ रहे हैं, आगे देखते हैं क्या है यह।
फ़ोटो में दो तीन आदमी मिसिंग है। ये मेरी माता जी हैं, ये मेरी चाची जी हैं रानी साहब, ये इनकी पोती है, ये इनकी बहू है, ये इनका पोता है, ये बहू है, ये मेरी बेटी है, ये मेरी पोती है।
जी
अब छोटी वाली पोती का उस समय जन्म नहीं हुआ था और चचा का फोटो नहीं है और मेरे बेटा का फोटो नहीं, बहू का फोटो फोटो नहीं।
जी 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 हथुआ राज देख सकते हैं। यह सोफा, इस सोफे को भी आप देख सकते हैं कितना अद्भुत है। आइए बढ़ते हैं आगे। बहुत हुआ देखने के लिए तो बहुत चीज़ें हैं यहाँ।
ये जो एस्ट्रे है ये ओनिक्स पत्थर का है, ये एस्ट्रे ओनिक्स पत्थर का है।
जी।
ओनिक्स पत्थर मिलता अफगानिस्तान में चाहे पाकिस्तान में। और पाकिस्तान ओनिक्स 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 ये भी
अफगानिस्तान के ऑनेस्ट ऑनेस्ट पत्थर, ओनेक्स्ट देख सकते हैं, दुर्लभ देख सकते हैं आप कितना विलक्षण। मंगल मूर्ति मारुति नंदन, सकल है मंगल मूल निकंदन। आप देख सकते हैं गणेश जी भगवान मंगल के प्रतिमूर्ति यहाँ विराजमान हैं। मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वजा, चारों तरफ मंगल मंगल।
बहुत पुराना घड़ी है, ये प्रो, प्रो, प्रोसलिन का है, प्रोसलिन का है,
घड़ी के बारे में महाराज जी
ये प्रोसलिन का घड़ी है,
बहुत पुरानी घड़ी है, आज भी चालू हालत में है, एकदम राइट टाइम है।
एकदम राइट टाइम।
जो कुछ भी देखेंगे यहाँ चालू हालत में आपको मिलेगा। चलिए।
ये ये फोटो है governor of Bihar his excellency mister D Y Patil.
जी
ये उनकी वाइफ, ये हमारी वाइफ, हमारे पतों मेरा बेटा, हम, उनकी बेटी, ये हो गए हमारे समधी, ये डॉक्टर अवधेश सिंह, ये हो गए उस समय गृह मंत्री थे
जी जी मुंबई।
महाराष्ट्र।
जी जी
ये हम लोग के गुरु हैं श्री श्री आनंदमयी माँ, श्री श्री आनंदमयी माँ,
जी जी देखे थे जी। ब्रह्मलीन है अभी।
शरीर त्याग नहीं।
जी।
ये हमारी दोनों पोतियों का फोटो है।
जी देखे थे।
काश्मीर लास्ट ईयर गई थी।
जी।
ये छोटी वाली है, ये बड़ी वाली है।
जी।
काश्मीर घूम ली, अभी दार्जिलिंग घूम के आई। हम भेजते रहते हैं कि जाओ घूमो सर।
जी। जी। ए आर किदवई।
ये जी, ये नीतीश बाबू, रघुनाथ झा
जी।
कहीं यहाँ होंगे। हाँ, ये, ये हम हैं।
जी। बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी और स्वर्गीय रघुनाथ झा जी जो केंद्रीय मंत्री हुआ करते थे, उनके साथ महाराज बहादुर की वह तस्वीर है। बहुत बहुत और बहुत प्राचीन घड़ा है। कब का है महाराज सर?
ऐसा है कि ऐसा ऐसा चौवन घड़ा पुरानी किला से निकला था 1954 में, जो भरा हुआ था सोना चांदी के सिक्का का, शाह आलम का सिक्का का, बनारस मिंट का सिक्का था जो महाराज बनारस के पास नहीं था।
सर। जी।
तो उन्होंने लेट महाराजा मेरे पिताजी को खबर की तो उन्होंने एक दो बोरा भिजवा दिया था।
जी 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 जी। आप देख सकते हैं उस घड़े को कितना दुर्लभ घड़ा है। रामायण के सीरियल में उस प्रकार के घड़ा को आप देखते हैं जब महाराज रावण अपने भाई कुंभकर्ण को जगाने के लिए भेजते हैं और रावण के सैनिक जब जल लेकर के जाते हैं कुंभकर्ण को पिलाने के लिए, यह वही घड़ा है, उसी प्रकार के घड़ा, वह घड़ा तो है नहीं, उसी प्रकार का घड़ा रामायण के सीरियल में भी आप देखे होंगे जब रावण के सैनिक कुंभकर्ण को जल पिलाने के लिए लेके जाते हैं, बिल्कुल इसी आकार का भी वह घड़ा है।